ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नमस्ते भाई बहनों, आप सबको मेरा कोटि कोटि प्रणाम। आज मैं आपको सुना रही हूँ उत्पन्ना एकादशी व्रत कथा और महात्म्य। जरूर सुनना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना। बोलो श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय हो, बोलो बांके बिहारी लाल की जय हो। और एकादशी का व्रत जरूर करें। महीने में दो एकादशी आती है, अगर दोनों करना चाहें तो दोनों कर सकते हैं, वरना एक एकादशी ज़रूर करें। और एक भी नहीं कर सकते हो तो महात्म्य कथा, व्रत कथा ज़रूर सुने, उससे भी उतना ही पुण्य मिलता है। और बोलो बांके बिहारी लाल की जय हो। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। हरिओम हरिओम। महात्म्य है। नैमिषारण्य क्षेत्र में सूत जी ब्राह्मणों से बोले, हे ब्राह्मणों, विधि सहित इस एकादशी महात्म्य को भगवान श्री कृष्ण ने कहा था। प्रेम प्रेमी जन ही इस व्रत की उत्पत्ति को प्रेम पूर्वक सुनते हैं और इस लोक में अनेक सुखों को भोगर अंत में विष्णु पद को प्राप्त करते हैं। श्री सूत जी बोले, हे ब्राह्मणों, सबसे प्रथम इस एकादशी महात्म्य को भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा था, उसी के अनुसार मैं आपसे कहता हूँ। अर्जुन ने कहा, जनार्दन, इस एकादशी व्रत का महात्म्य क्या है? बोलो श्री हरि श्री हरि। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। इस व्रत इस व्रत के करने से क्या पुण्य मिलता है और इसकी विधि क्या है, सो आप मुझसे कहिए। ऐसा सुनकर श्री भगवान ने कहा, हे अर्जुन, सबसे पहले हेमंत ऋतु के मांगसिर मह मांगसिर महीने में कृष्ण पक्ष की एकादशी का व्रत करना चाहिए। दशमी की शाम को दातुन कर दातुन करना चाहिए और रात को भोजन नहीं करना चाहिए। बोलो श्री हरि श्री हरि। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। एकादशी को सुबह संकल्प नियम के अनुसार कार्य करना चाहिए। दोपहर में संकल्प पूर्वक संकल्प पूर्वक पूर्वक नदी, सरोवर, बावड़ी, कुआं आदि में से किसी में स्नान करना चाहिए। स्नान करने से पहले शरीर पर मिट्टी का चंदन लगाना चाहिए। चंदन लगाने का मंत्र इस प्रकार है। बोलो श्री हरि श्री हरि। अश्वक्रांते रथक्रांते विष्णुक्रांते वसुंधरे ऊर्ध्वतापी बराहेण कृष्ण न सतबाहुना। मुक्ति के हर में पाप, मुक्ति के हर में पाप यम्या पूर्व सचितम त्वा त्वा तेन पापेन गच्छामि परमागतिम। बोलो श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय हो। हरिओम हरिओम।
व्रत करने से, व्रत करने वालों को स्नान करने के पश्चात बावड़ी, व्रत करने वालों को स्नान करने के पश्चात पापी, चोर, पाखंडी, दूसरे की बुराई करने वाला, पर स्त्री गमन करने वाला, दुराचारी, दूसरे के धन को चुराने वाला, मंदिरों में चोरी करने वाला, इन इन सब मनुष्यों से बात नहीं करनी चाहिए। यदि अनजाने में इनसे बात हो गई तो इस पाप को दूर करने के लिए सूर्य नारायण के दर्शन करने चाहिए। स्नान के बाद धूप, दीप नैवेद्य से भगवान का पूजन करना चाहिए। रात को दीप दान करना चाहिए। ये सत्कर्म भक्ति पूर्वक करने चाहिए। उस रात को नींद और उस रात को नींद और स्त्री प्रसंग को त्याग करना चाहिए। एकादशी का दिन तथा रात्रि को भजन, सत्संग आदि कर्मों से व्यतीत करना चाहिए। उस दिन श्रद्धा पूर्वक ब्राह्मणों को दक्षिणा देनी चाहिए। बोलो श्री हरि श्री हरि, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। और उनमें अपनी गलतियों की क्षमा मांगनी चाहिए। धर्मी, धार्मिक धार्मिक जनों जनों को शुक्ल और कृष्ण पक्ष की दोनों, धार्मिक जनों को शुक्ल पक्ष, शुक्ल और कृष्ण पक्ष की दोनों एकादशियों को एक साथ समझना चाहिए। उनमें भेद मानना उचित नहीं है। ऊपर लिखी विधि के अनुसार जो मनुष्य एकादशी का व्रत करते हैं, उनको शंखोद्वार तीर्थ में स्नान एवं दर्शन करने से जो पुण्य मिलता है, वह एकादशी व्रत के पुण्य से सोलहवें भाग के बराबर भी नहीं है। व्यतीत योग में संक्रांति से तथा चंद्र सूर्य ग्रहण में दान देने और कुरुक्षेत्र में स्नान करने से जो पुण्य प्राप्त होता है, वही पुण्य मनुष्य को एकादशी का व्रत करने से मिलता है। बोलो श्री हरि श्री हरि, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। अश्वमेध यज्ञ करने से जो पुण्य प्राप्त होता है, उससे सौ गुना पुण्य एकादशी को उपवास करने से मिलता है। एक हजार तपस्वियों को साठ वर्ष तक भोजन कराने, साठ वर्ष तक भोजन कराने से जो फल मिलता है, वह फल इस एकादशी का व्रत करने से प्राप्त होता है। जो पुण्य वेद पाठी ब्राह्मण को एक हजार गोदान करने से मिलता है, उससे दस गुना अधिक पुण्य एकादशी का व्रत करने से मिलता है। दस श्रेष्ठ ब्राह्मणों को भोजन कराने से जो पुण्य मिलता है, वह एकादशी के पुण्य के दसवें भाग में के बराबर होता है। बोलो श्री हरि श्री हरि, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय।
दस उत्तम ब्राह्मण को भोजन कराने में जो पुण्य मिलता है, उतना ही पुण्य एक ब्रह्मचारी को भोजन कराने से होता है। इस पुण्य से दस हज़ार गुना पुण्य कन्या कन्या और भूमि दान करने से प्राप्त होता है। कन्या और भूमि दान के पुण्य से दस गुना पुण्य विद्या दान से, दस गुना पुण्य भूखे को भोजन देने से होता है। अन्नदान के बराबर संसार में कोई दूसरा पुण्य नहीं है। इस दान में, इस दान से स्वर्गीय पितृ तृप्त हो जाते हैं। इस दान के महात्म्य का देवता भी वर्णन नहीं कर सकते हैं। बोलो श्री हरि श्री हरि, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। निर्जल व्रत करने का आधा फल एक बार भोजन करने के बराबर होता है, इसलिए उप, उपरोक्त कोई सा एक व्रत ज़रूर करना चाहिए। एकादशी का व्रत करने पर ही यज्ञ, दान, तप आदि मिलते हैं, अन्यथा नहीं। अतः एकादशी का व्रत अवश्य ही करना चाहिए। इस व्रत के में शंख से जल नहीं पीना चाहिए। मछली, सुअर तथा अन्न एकादशी के व्रत में वर्जित है। एकादशी व्रत का फल हज़ार युगों से भी अधिक है। ऐसा सुनकर अर्जुन ने कहा, हे भगवान, आपने इस एकादशी के पुण्य को अनेक तीर्थों के पुण्य से श्रेष्ठ तथा पवित्र क्यों बतलाया है? सो सब कहिए। श्री भगवान बोले, अर्जुन, सत सतयुग में एक महाभयंकर मूर नाम का दैत्य था। उस मूर दैत्य से सभी देवता अत्यंत भयभीत थे। दैत्य ने इंद्र आदि देवताओं को जीतकर उन्हें उनके स्थान से गिरा दिया था। तब देवेंद्र ने आशुतोष से प्रार्थना की, हे शिव शंकर, हम सब लोग इस समय मूर दैत्य के अत्याचारों से मृत्युलोक में अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं। बोलो श्री हरि श्री हरि, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। कृपा कर इस दुख से छूटने का उपाय बताइए। महादेव जी बोले, हे देवेंद्र, आप श्री विष्णु भगवान के पास जाइए। इंद्र तथा अन्य देवता क्षीर सागर जहाँ पर कि भगवान विष्णु शेष सैया पर शयन कर रहे थे कर रहे थे, गए और देवता सहित इंद्र ने उनकी उनकी इस प्रकार स्तुति की, हे देवताओं के देवता और देवताओं के देवताओं तथा स्तुति करने योग्य आपको बारंबार प्रणाम है प्रणाम है। हे हे देवताओं हे देवताओं के सहा सहारक, हे मधुसूदन, आप हमारी रक्षा करें। हे जगन्नाथ जी, समस्त देव देव दैत्यों से भयभीत होकर आपकी शरण में आए हैं। आप ही इस संसार के कारक और कर्ता हैं। बोलो श्री हरि श्री हरि, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। सबके माता पिता हैं। जगत की उत्पत्ति, पालन और संहार करता तथा देवताओं की सहायता करने वाले हैं और शांति प्रदान करने वाले आप ही हैं। आकाश पाताल आप ही हैं। तीनों लोकों को उत्पन्न करने वाले ब्रह्मा, सूर्य, चंद्र, अग्नि, हव्य, स्मरण मंत्र यजमान, यज्ञ कर्म कर्ता, भोक्ता आदि आप ही हैं। हे देव, शरण में आए हुए कि आप ही रक्षा करने वाले हैं। इस समय दैत्यों ने हमें स्वर्ग से निकाल दिया है। अब आप हमारी रक्षा करें, रक्षा कीजिए। बोलो श्री हरि श्री हरि, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। देवताओं की करुण वाणी को सुनकर श्री विष्णु भगवान बोले, हे देवताओं, वह कौन सा दैत्य है जिसने देवताओं को जीत लिया है? कहाँ रहता है तथा उसमें कैसा बल है? यह सब मुझसे कहो। भगवान के वचनों को सुनकर इंद्र इंद्र बोले, हे भगवान हे भगवान, प्राचीन समय में नाड़ी जंग नाम का एक दैत्य था। उस दैत्य की ब्रह्म ब्रह्मवंश से उत्पत्ति हुई थी। उसी दैत्य के पुत्र का नाम नाम मुर है। वह अपनी राजधानी चंद्रावती में जिसने अपने बल से समस्त विश्व को जीतकर और सब देवताओं को देवलोक से निकालकर इंद्र, अग्नि, यम, वरुण, चंद्रमा, सूर्य बनकर जो पृथ्वी को तपाता है, मेघ बनकर जल की वर्षा करता है। आप उस दैत्य को मारकर देवताओं की विजय कराओ। बोलो श्री हरि श्री हरि, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। इंद्र के वचन सुनकर श्री विष्णु भगवान बोले, हे देवताओं, मैं तुम्हारे शत्रुओं का शीघ्र शीघ्र ही संहार करूँगा। अब सब चंद्रावती नगरी को जाइए। इस प्रकार भगवान विष्णु देवताओं से कहकर उनके पीछे पीछे चंद्र, चंद्रावती नगरी को चल दिए। उस समय मुर अनेक दैत्यों के साथ युद्ध भूमि में गरज रहा था। युद्ध होने पर असंख्य दानव अनेकों अस्त्र शस्त्रों को धारण कर देवताओं से युद्ध करने लगे, परंतु देवता दानवों के आगे एक क्षण भी न ठहर सके। तब भगवान भी युद्ध भूमि में आ गए। असुरों ने जब भगवान विष्णु को देखा तो उन पर अस्त्र शस्त्रों का प्रहार करने लगे। बोलो श्री हरि श्री हरि। भगवान भी चक्र और गदा से अनेक भगवान भी चक्र और गदा से उनके शस्त्रों को नष्ट करने लगे। इस युद्ध में अनेकों दानव सदैव सदैव के लिए सो गए, परंतु दैत्यों का राजा मुर भगवान के साथ निश्चल भाव से युद्ध करता रहा। भगवान विष्णु मुर को मारने के लिए जिन जिन शस्त्रों का प्रयोग करते वे सब उसके तेज से नष्ट होकर उस समय पुष्पों के समान गिरने लगते। तब वह परस्पर मल्ल युद्ध करने लगे, परंतु उस दैत्य को न जीत सके। अंत में भगवान विष्णु शांत होकर विश्राम करने की इच्छा से बद्रिकाश्रम गए। उस समय अड़तालीस कोस लंबी एक द्वार वाली हेमवती नाम की गुफा गुफा में शयन करने के लिए भगवान प्रविष्ट हुए।
हे अर्जुन, अतः मैंने उस गुफा में शयन किया। वह दैत्य भी वहाँ आया। मुझको शयन करता देख मारने को तत्पर हो गया। बोलो श्री हरि श्री हरि, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। उसी समय मेरी देह से एक अत्यंत सुंदर कन्या दिव्य अस्त्र धारण करके उत्पन्न हुई और दैत्य के समान सामने आकर युद्ध करने लगी। वह दैत्य इस कन्या से लगातार युद्ध करती, करता रहा। कुछ समय बीतने पर उस कन्या ने क्रोध में आकर उस दैत्य को के अस्त्र शस्त्रों से टुकड़े टुकड़े कर दिए। बोलो श्री हरि श्री हरि, रथ तोड़ दिया। तब वह दैत्य महान क्रोध करके उससे मल्लयुद्ध करने लगा। उस कन्या ने उसको धक्का मारकर मूर्छित कर दिया। वह जब वह दैत्य मूर्छा से जागा तो तो उस कन्या ने उसका सिर काटकर उसे यमपुर पहुंचा दिया। बोलो श्री हरि श्री हरि। अन्य समस्त दानव भी ऐसा देखकर पाताल लोक को गए। जब भगवान विष्णु की निंद्रा टूटी तो उस दैत्य को मारा देखकर मरा देखकर अत्यंत आश्चर्य करने लगे। बोलो श्री हरि श्री हरि और विचारने लगे कि इस दैत्य को किसने मारा। बोलो ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। तब कन्या भगवान से हाथ जोड़कर बोली कि हे भगवान, यह दैत्य आपको मारने के तत्पर था। हे भगवान, यह दैत्य आपको मारने को तत्पर था। तब मैंने आपके शरीर से उत्पन्न होकर इसका वध किया। इस पर श्री भगवान बोले, हे कन्या, तूने इसको मारा है अथवा मैं तेरे ऊपर प्रश्न हूँ। तू ती, तू तीनों लोकों के देवताओं को को सुखी किया है। तुमने तीनों लोगों तूने तीनों लोकों के देवताओं को सुखी किया है। बोलो श्री हरि श्री हरि। इसलिए तू अपनी इच्छा अनुसार वरदान मांग। कन्या बोली, हे भगवान, मुझे ये वरदान दीजिए कि मेरा व्रत करे, कि जो मेरा व्रत करे उसके समस्त पाप नष्ट हो, अंत में स्वर्ग को जाए। मेरे व्रत का आधा फल रात्रि को मिले और उससे आधा फल एक समय भोजन करने वाले को मिले। जो मनुष्य भक्तिपूर्वक मेरे व्रत को करे वह निश्चल निश्चय ही आपके लोक में प्राप्त करें। बोलो श्री हरि श्री हरि। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। हर हर महादेव। कृपया मुझे ऐसा ही वरदान दीजिए। जो मनुष्य मेरे दिन तथा रात्रि को एक बार भोजन करे वो सीधा वैकुंठ को जाए। श्री भगवान बोले, हे कल्याणी, ऐसा ही होगा। मेरे और तेरे भक्त एक ही होंगे और अंत में संसार प्रसिद्ध संसार प्रसिद्धि को प्राप्त होकर मेरे लोक को प्राप्त करेंगे। हे कन्या, एकादशी को पैदा होने से तेरा नाम भी एकादशी हुआ। जो मनुष्य तेरे इस व्रत का इस दिन व्रत करेंगे उनके समस्त पाप नष्ट हो जाएंगे। बोलो श्री हरि श्री हरि। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। और अंत में मुक्ति को प्राप्त करेंगे। तू मेरे जब तीज आठवें, नौवीं और चौदह से भी अधिक प्रिय है। तेरे व्रत का फल एक तीर्थों के फल से महान होगा, यह मेरा कथन सत्य है। ऐसा कहकर भगवान उसी स्थान पर अंतर्ध्यान हो गए। एकादशी भी भगवान के उत्तम वचनों को सुनकर अत्यंत प्रसन्न हुए। बोलो श्री हरि श्री हरि, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। हे अर्जुन, सब तीर्थों, दानों, व्रतों के फल से एकादशी व्रत का फल सर्वश्रेष्ठ है। मैं एकादशी व्रत करने वाले मनुष्य के शत्रुओं को, विघ्नों को नष्ट कर देता हूँ और उन्हें मोक्ष दिलाता हूँ। अर्जुन यह अर्जुन यह मैंने तुमसे एकादशी की उत्पत्ति के बारे में बतलाया है। एकादशी पापों को नष्ट करने वाली और सिद्धि को को देने वाली है। उत्तम मनुष्यों को दोनों पक्षों की एकादशियों को समान समझना चाहिए, उनमें भेदभाव मानना उचित नहीं है। जो पुरुष विष्णु भक्त है उसको धन्य है। जो पुरुष विष्णु भक्त है उस उनको धन्य है। बोलो श्री हरि श्री हरि, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। जो मनुष्य एकादशी महात्म्य का श्रवण व पठन करते हैं उनको अश्वमेध यज्ञ का फल मिलता है। जो मनुष्य भक्ति पूर्वक कथा सुनते हैं वे विष्णु लोक को जाते हैं और करोड़ों वर्षों तक उनकी उस जगह उस जगह पूजा होती है। जो एकादशी महात्म्य के चौथाई भाग को सुनते हैं उस उनके ब्रह्म हत्या आदि के महान पाप नष्ट हो जाते हैं। विष्णु धर्म के समान संसार में कोई विष्णु धर्म के समान संसार में में कोई दूसरा धर्म नहीं है और एकादशी व्रत के बराबर कोई भी दूसरा व्रत नहीं है। बोलो श्री हरि श्री हरि, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। हर हर महादेव की जय हो। राधे राधे, जय श्री कृष्णा, हर हर महा।